हेलो गाइस, स्वागत है आपका Content Monsters के एक और एपिसोड में। और आज के इस एपिसोड में हम रिव्यू कर रहे हैं Web Series Human का, जो हाल ही में रिलीज हुई है Disney Plus Hotstar पर। अब Human के मुख्य कलाकार हैं Shefali Shah, Kirti Kulhari, Ram Kapoor, Vishal Jethwa, Mohan Agashe, Indraneil Sengupta, Atul Kumar, Sandeep Kulkarni, Sushil Pandey, Gaurav Dwivedi, Aasif Khan, Shruti Bapna, Riddhi Kumar, Pranali Ghogare, Seema Biswas और Aditya Srivastava. अब बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी है Human की। It's based around this entire theme of drug trials.
जब कोई नई दवाई मार्केट में आती है तो उससे पहले उसको लोगों पे टेस्ट किया जाता है कि दवाई सही से काम कर रही है कि नहीं कर रही है।
किसी भी नए ड्रग को इंट्रोड्यूस करने से पहले फार्मा कंपनीज उसे ट्रायल करती है, पहले जानवरों पे और फिर ह्यूमंस पे भी ट्रायल करती है। और किस तरह से कभी कभार वो लोग अनएथिकल मीन्स से ह्यूमंस को, गरीब लोगों को गिनी पिग्स बना के ये बहुत ही रिस्की ड्रग ट्रायल्स करती है।
Let's create a revolution together.
It's a very compelling medical thriller and also quite spine-chilling in parts. One has to give credit to the makers के नया सब्जेक्ट चुना है उन्होंने। इस तरह की सीरीज हमने रिसेंट टाइम्स में देखी नहीं है। This series also hits you hard because of the pandemic around us. ये तीसरा साल है पैंडेमिक का, कई वैक्सीन्स दुनिया में आई हैं नई, कई और वैक्सीन्स पे काम चल रहा है और एक तरह से एक झटका सा लगता है ऑडियंसेस को किस किस तरह की प्रैक्टिसेस होती होंगी एक नई वैक्सीन को लाने से पहले।
ये एक मिरेकल ड्रग है। आज से S93R का नाम सेवियर होगा।
इसमें दिखाया गया कि किस तरह फार्मा कंपनीज कोलाइड करते हैं मेडिकल फ्रेटर्निटी के साथ, हॉस्पिटल्स के साथ, किस तरह से पॉलिटिशियंस इन्वॉल्व हो जाते हैं जल्दी से जल्दी वैक्सीन ट्रायल्स करवाने के लिए और फेज़ 1, फेज़ 2, फेज़ 3 ट्रायल्स को सक्सेसफुल करवाने के लिए किस तरह की मैल प्रैक्टिसेस की जाती है, the role of politicians in all of this, खास करके जब अभी इलेक्शन आ रहे होते हैं तो किस तरह से ये सारे लोग मिलकर षड्यंत्र रच सकते हैं एक वैक्सीन को जल्दी अप्रूव करवाने के लिए।
मंथन मेरी लेगेसी है और मैं पीछे नहीं हटने वाली।
जैसे कि मैंने कहा, कहानी तो डेफिनेटली नहीं है। तो क्या खास बात है Human की? सबसे पहली बात, again brilliant brilliant casting. Shefali Shah as Doctor Gauri Nath, who is the head of the hospital Manthan and one of the prime suspects in terms of getting a new miracle drug called Savior pushed through so that she can make a lot of money, which will help her set up another dream hospital of hers, where she wants to try new experiments, wherein वो लोगों के दिमाग से उनका complete trauma erase कर सकती है। वो खुद जीवन में बहुत कुछ देख चुकी है, एक अब्यूजिव चाइल्डहुड देख चुकी है, उनके बड़े बेटे की डेथ हो चुकी है, तो वो भी काफ़ी ट्रॉमा से गुजरती है और वो एक मिरेकल ड्रग उस नए हॉस्पिटल में इंट्रोड्यूस करना चाहती है। और ये जो है हार्ट के लिए मिरेकल ड्रग सेवियर, वही रास्ता बनेगा उनके लिए उस नए एक्सपेरिमेंट को नतीजा और अंजाम तक पहुंचाने का।
Human ट्रायल्स कब शुरू कर पाएंगे?
ट्रायल्स ऑलरेडी शुरू हो चुके हैं।
Kirti Kulhari as that brilliant young doctor who also looks up to Gauri Nath in a big way, because medical fraternity में गौरीनाथ का बहुत बड़ा नाम है,
This is Dr. Saira Sabharwal, Gauri's best find.
but who's also upright, who's also not wanting to veer away from her principles, but वो जो खुद भी काफ़ी demons अपने मन में छुपाए हुए हैं, उनके खुद के कई राज हैं जो उन्होंने लोगों से छुपाए हुए हैं। The fact that she has different sexual preferences than what is known to people, ये सब मिलके इस कैरेक्टर को भी बहुत इंटरेस्टिंग बनाता है और Kirti Kulhari का कास्टिंग भी बहुत बढ़िया है इसमें। इसके अलावा Ram Kapoor, Mohan Agashe, Aditya Srivastava, Vishal Jethwa, इन सभी का कास्टिंग बहुत परफेक्ट है। So I would give full marks to the casting. Second, performances. Shefali Shah is absolutely mind blowing in a performance as Dr. Gauri Nath. She actually sends the shivers down your spine in some of the scenes, and ये जो नेगेटिव किरदार उन्होंने किया है बहुत ही बढ़िया निभाया है उन्होंने। I can not visualise anyone else in her place. And Delhi Crime के बाद ये एक और ही बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस दी है Shefali Shah ने। That's the good thing about some of the content on OTT platforms these days. Shefali Shah जैसे आर्टिस्ट को इस तरह के रोल्स आप दे दो तो जिस तरह से ये लोग परफॉर्म करते हैं और पूरी कहानी को उठा लेते हैं, उसकी बात ही कुछ और है। So hats off to Shefali Shah. And उसी तरह से Kirti Kulhari ने बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस दिया है, especially her breakdown scene with her parents when she talks about her alternative preferences in terms of her sexual preferences, when she talks about all the wrongs that she has done, the lies that she has said, वो breakdown scene आपको दर्शाता है कि Kirti Kulhari कितनी बढ़िया परफॉर्मर है। थ्रू आउट the series उन्होंने बहुत बढ़िया काम किया है। And again brilliant casting. Vishal Jethwa जो मर्दानी में एंटागनिस्ट का रोल प्ले कर रहे थे और यहाँ पे एक गरीब लड़के का रोल प्ले कर रहे हैं जो पैसों के लिए अपने पेरेंट्स पे वो ड्रग ट्रायल करवाता है और इस प्रोसेस में अपनी माँ की ज़िंदगी खो बैठता है और किस तरह से वो बदला लेना चाहता है और हर्जाना क्लेम करना चाहता है फार्मा कंपनी से। बहुत ही बढ़िया काम किया Vishal Jethwa ने।
एक इंजेक्शन के 10,000 बबलू भैया। इतना ज्यादा ट्रायल उतना ज्यादा तेरा कमीशन। और सुन माँ, आजा आजा, चल चल फटाफट साइन कर दे यहाँ पे।
अगेन ये लड़का जो है ब्रिलियंट एक्टर है, मर्दानी में भी इसने बहुत इंप्रेस किया था और इस सीरीज़ में भी बहुत बढ़िया काम किया है। इनके अलावा Indraneil Sengupta, Ram Kapoor, Atul Kumar, सभी ने बहुत बढ़िया काम किया है। So I think the performances really lift the show. Third, I think script and theme of the series. I think कुछ नया है, इस तरह की मेडिकल थ्रिलर हमने देखी नहीं है OTT space में। एंड अगेन because कहानी अलग है, because theme नया है, it kind of draws you into the series and that I think works very well for Human. So these three are clearly the positive of this series. अब what doesn't work for Human? I think सबसे पहली चीज़ स्लाइटली लंबे एपिसोड्स। I think 10 episode की सीरीज़ है, थोड़ा सा लंबा हो जाता है। I think 6 to 7 minutes could have been chopped off from each episode, at least from a few episodes for sure, and that would have made the series very tight. So I think वो जो लंबे episodes हैं वो थोड़ा सा stagnate कर देते हैं series को कभी-कभी। Second part, towards the end, it gets into an unrealistic space completely, especially जो 10 लड़कियों को बंद करके रखा होता है एक बिल्डिंग में Seema Biswas के कैरेक्टर के साथ, उन पे अलग अलग तरीके के एक्सपेरिमेंट्स किए जा रहे हैं, वो सारा पार्ट थोड़ा ओवर एग्जैजरेटेड लगता है। Also Shefali Shah's character unravelling when she is caught in this pharma scandal, when her past catches up with her, she goes completely bonkers. तो ये जो दो चीज़ें हैं थोड़ी सी मेलोड्रामेटिक और फिल्मी हो जाती है। Given that the entire tone of voice of this series is very realistic और एक टॉपिक भी ऐसा है जो रिलेटेबल लगता है आज के माहौल में, this end bit which is very over the top and melodramatic थोड़ा सा अनरियलिस्टिक स्पेस में चला जाता है और वो बात थोड़ी हजम नहीं होती। तो I think the end really throws you off a bit कि थोड़ा ज़्यादा हो गया। Clearly there are a lot of creative liberties that have been taken, तो डेफिनेटली वो बात हजम नहीं होती। But apart from these two, I still think this is a series that is a must watch. Vipul Shah और Mozez Singh ने इसे डायरेक्ट किया है और इस सीरीज़ को क्रिएट भी किया है, उनको भी कॉम्प्लीमेंट्स देने चाहिए कुछ नया ट्राई करने का। और जितने भी पीसेस ऑफ कंटेंट आया है इस महीने में, I would say that Human is one of the best amongst those. So my strong recommendation would be you go ahead and watch this series. I would give this series a rating of 6.5 on 10. It could have been higher had the ending part not been so unrealistic and over the top. But nonetheless, go ahead, watch this series if you've already seen it. Do let us know what you think of Human, whether you agree with our review or don't. If you have any comments to share with us, please do so in the comment section below. For more such reviews, please do keep coming back to our channel. We'll see you soon. Thank you.